दोस्तो रमजान के महीने में सोधी अरब से एक वीडियो वाइरल हुई है जो आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ ये वीडियो देख कर लोग अरब देश की तारीफ तो कर ही रहे हैं साथ ही साथ इसलाम की भी तारीफ कर रहे हैं क्यों इस वीडियो में क्या है आईए आप लोगों को बताना चाहता हूँ देखिए आप देख सकते हैं अरबी शेख के दस्तरखान में एक मजदूर जाकर के बेठ गया है शायद मजदूर को पता नहीं होगा कि यहाँ पर आएंगे शेख लोग आएंगे बेठेंगे और रोजा खोलेंगे आप देख सकते हैं दस्तरखान मौजूद है अफ्तारी भी मौजूद है और वो मजदूर कुछ लोग अनुमान लगा रहे हैं कि यह मजदूर इंडिया से हो सकता है लेकिन मुझे पता नहीं कहा कि हैं क्योंकि चेहरा देखकर अनुमान नहीं लगाया जा सकता है हो सकता है बंगला देश या पाकिस्तान कहीं का भी हो सकता है बहराल जहां के भी हो उस मजदूर को शायद पता नहीं था कि अर्बी शेख यहां पर आएंगे पहले से वो रोजा खोलने के लिए टाइम हो चुका था रोजा खोलने के लिए वो मजदूर आकर बेठ गया उसके बाद क्या होता है अर्बी शेख आने लगते हैं और वहां पर बेठ जाते हैं जब शेख बेठ गये तब वो मजदूर चेहरा देखते हैं चेहरा देखने के बाद वो दूर खिसकने की कोशिस करते हैं पीछे खिसकने लगते हैं लेकिन वो शेख मना कर दिया और सिर्फ मना नहीं किया बलके अपने पास बुला लिया दूर जाने से मना किया और अपने पास बुलाया पास में बिठा कर रोजा अफ्तार किया रोजा खोला अब दूसरी खबर आप लोगों को बताऊंगा ये खबर भी सोधी अरब से है लेकिन बाहरी लोगों से जुड़ी हुए है उम्रा करने जो यहां वहां अलग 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 देश के लोग जो उम्रा करने जाते हैं उनमें से 20 लोग एक साथ अचानक खत्म होगा ये जल कर केसे हुए वो आप लोगों को बताऊंगा उससे पहले पहली खबर को पूरा करते हैं देखिए शेख ने उचनीच जातपात को खत्म कर दिया इसलाम में बताया जाता है कि सब के सब बराबर है लेकिन भारत में कुछ ऐसे लोग हैं जो उचनीच जातपात मानते हैं तुम चुँत हो इस तरह करते हैं तुम दलिट हो ये हो वो हो लेकिन इसलाम में सब बराबर है यही खुबसूरती इसलाम के अंदर जो यह खुबसूरती है इस वीडियो में देख कर लोग इसलाम की तारीफ कर रहे हैं अब आईए दूसरी खबर की तरफ देखिए रमजान के महीने में कई लोग उम्रा करने जो गए थे उम्रा करने के लिए उनमें से 20 लोग अचानक एक साथ जल कर खत्म हो गए कैसे खत्म हुए आपकी स्क्रीन पर देखिए ब्रेक फेल होने की वजह से सोधी अरब में उम्रा करने गए मुसाफिरों से भरी बस पुल से टकरा गई इस दुरघटना में 20 लोगों के जिन्दा जल जाने की खबर है करीब 30 लोग जखमी हो गई है इस क्रीन पर आप बस भी देख सकते हैं जो पहाड़ी से टकरा गई है पुल से भी टकराई है और टकराने के बाद बस मैं बताया जाता है कि आग लग गई आग लगने के बाद इस रमजान के महीने में आप सोच सकते हैं 20 लोग खत्म हो गए 30 गायल है और अभी जब मैं वीडियो बना रहा हूँ अब तक हो सकता है कि मोतों की संखिया और बढ़ गई हो इसलिए इस पाक महीने में मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ जिन लोगों की मोत हो गई है उनके परिवार वालों को अल्लाह सबर की तोफिक दे दोस्तो इस वीडियो को शेर करके दूसरों को भी दुआ की दर्खास्त आप कर सकते हैं चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं फिर मैं मिलूंगा किसी दूसरी वीडियो के साथ